देश में भले ही आज बुलिट ट्रेन और बंदिव भारत एक्सप्रेस जेसी सर्व सुविधा युक्त तेज रफ्तार पटरी पर दोड़ रही है। लेकिन महा समुन्द जिले के सराय पाली बसना और पितोरा शेत्र में रहने वाली एक बड़ी आबादी आज भी रेल लाइन का इंतजार कर रही है। इन्हें रेल लाइन की सौगात नहीं मिली और यही पज़य है कि इन्हें आज भी आत्रा के लिए बसों और ट्रांस्पोर्टिंग के लिए ट्रकों का सहारा लेना पड़ता है। महा समुन सांसद रूप कुमारी चोथरी ने रेल मंत्री अश्विनी वैश्णव से मुलाकात कर राइपूर से संबल पूर तक रेल लाइन को जोडने की मांग की। यदि ये रेल लाइन जुड़ जाती है तो अंचल वासियों को इसका फायदा मिलेगा साथी दो राज्यों के बीच सामाजिक और आर्थिक रूप से बहतर संबंद भी स्थापित होंगे। महासमुन जिले के सरायपाली, बसना और पिथोरा श्यत्र में रेल बेज सुविधार ना होने के कारण आम लोगों को बसों की यात्रा भारी महंगी पड़ रही है। जहां एक और हिंदोस्तान में वंदे भारात आम बुलेट ट्रेन की बात होती है और चल भी रही है। महासमुन जिले में बात होती है। आग बहरा तक रेल लाइन का विस्तार तो हुआ है लेकिन सराय पाली बसन और पितोरा अंचल के लोग आज भी रेल लाइन से को सो दूर है। तो इसका फाइदा 36 कर के साथ ओडीशा के लोगों को भी मिलेगा। शिक्ष्वा, स्वास्त, परिटन का लाग तो मिलेगा ही ताथ ही लाखों लोग प्रेन का सफर भी कर सकेंगे। 2018 के विधान सभा चुनाव के दोरान डक्षा मंतरी राजशनात सिंग ने वसना में रेल लाइन जोडने की घोशना की थी। तो वहीं राइपूर बढ़गर रेल लाइन निर्मान संघर्श उस्तमिती ने 2022 में रेल मंतरी अश्विनी वैशनव से मुलाकात कर रेल लाइन सर्वे की मांग भी की थी। इसके बाद 2022 में भुबनीश्वर की एक निजरी कंपनी को सर्वे का जिम्मत सौपा गया लेकिन पिछले दो सालों से सिर्फ सर्वे ही चल रहा है। अब देखने वाली बात होगी कि सर्वे कब पूरा होगा और शेत्र की जनता को रेल लाइन की सौगात कब मिलेगी।